Vande Mataram dear students. Today we will see the part 2 of unit 7 of English subject of standard 6 and the part 2 is the continuity of part 1 video. तो बच्चों अपने इस वीडियो में क्या देखेंगे? UNIT-7 की स्टोरी है ना, FAIR PLAY, उसका PART-3 देखेंगे इस वीडियो में और PART-1 के वीडियो को कंटिन्यू करेंगे, है ना। तो अभी तक अपने क्या देखा था कि जुमान और अलगू दोनों फ्रेंड्स हैं और दोनों की अच्छी फ्रेंडशिप थी, पर जुमान और उसकी आंटी के बीच कुछ प्रॉपर्टी को लेके कुछ वो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी और दोनों, दोनों पंच के पास ले गए थे केस को मंथली अलाउंस की वजह से। फिर अलगू को पंच बनाया था और अलगू ने फेयर डिसीजन दिखाया था। फिर अलगू और जुमान दोनों क्या हो गए थे, एनिमी हो गए थे। अब आगे देखते हैं। Days passed and as ill luck would have it, Algu Chaudhary found himself in a tight spot. One of his fine pair of bullocks died and he sold the other to Samjhu Sahu, a cart driver of the village. अब क्या हुआ कि दिन पसार हुए और जैसे जैसे पसार हुए तो अलगू चौधरी के लिए दिन अच्छे नहीं आ रहे थे। क्यों? क्योंकि उसको एक बहुत ही टाइट स्पॉट यानी डिफिकल्ट सिचुएशन में, मुश्किल में पड़ गया था। उसका जो सबसे अच्छा बुलॉक्स का पैर था, बुलॉक यानी क्या होते हैं, अपने अपने जब खेती करते हैं तब बुलॉक्स को लेते हैं ना, हाँ, तो वही उसके जो सबसे अच्छे बुलॉक्स थे वो मर गए थे और उसके पास जो दूसरे पैर थे उसने समझू साहू जो एक गांव, जो उसके गांव में एक कार्ट ड्राइवर था उसको बेच दिए थे। The understanding was that Sahu would pay the price of the bullock in a month's time. It so happened that the bullock died within a month. और दोनों के बीच में अंडरस्टैंडिंग ऐसी थी कि साहू उस बुलॉक के बुलॉक के जो भी रुपए है वो आ, किसको, अलगू को एक महीने में दे देगा। और ऐसा हुआ कि महीना ख़त्म भी नहीं हुआ और उसके पहले ही वो बुलॉक सारे मर गए दोनों। Several months after the bullock's death, Algu reminded Sahu of the money he hadn't yet paid. Sahu got annoyed. I can't pay you a penny for the wretched beast you sold me. अब थोड़े महीने गुजर गए उस बुलॉक्स के मरने के बाद और अलगू ने साहू को याद दिलाया कि उसने अभी तक उस बुलॉक के रुपए नहीं भरे हैं, दिए हैं। और साहू अब क्या हुआ, एनॉयड यानी कि गुस्से हो गया और उसने कहा कि मैं तुम्हें उस व्रेच व्रेच्ड बीस्ट यानी कि मनहूस जानवरों के लिए तुम्हें एक रुपया भी नहीं दूंगा जो तूने मुझे दिए थे।
He brought us nothing but ruin. Ruin यानी तबाह, कि उन लोगों ने कुछ नहीं पर हम लोगों को तबाह कर दिया था। I have a bullock, use it for a month and then return it to me. No money for the dead bullock, he said angrily. अब क्या हुआ कि कौन कह रहा है, तो वो साहू कह रहा है कि मेरे पास एक बुलॉक है, तो मुझसे महीने के लिए यूज़ करो, फिर मुझे वापस दे दो, और जो मर गए हैं उनके लिए मैं कोई रुपया नहीं दूंगा, गुस्से से बोला। Algu decided to refer the case to the panchayat. For a second time in a few months, preparation for holding the panchayat was made and both the parties starting meet, uh, started meeting people seeking their support. अब क्या हुआ कि अलगू ने उसके केस को पंचायत में ले जाने का निर्णय किया और अब दूसरी बार थोड़े ही महीनों में वापस पंचायत बुलाने की तैयारियां होने लगी और दोनों पार्टी है वो लोगों से मिलने लगी कि वो उन लोगों की मदद करे, उनकी मदद करे। The panchayat was held under the old banyan tree. Algu stood up and said, The voice of the panch is the voice of the God. Let Sahu nominate the head panch. I will abide by his decision. अब पंचायत को उसी ओल्ड बनियन ट्री के नीचे वापस बुलाया गया और अलगू वहाँ पे खड़ा रहा और बोला कि पंच का जो भी निर्णय होगा वही भगवान का निर्णय होगा, भले साहू ही, ही जो पंच का मुखिया है उसे नॉमिनेट करे, मैं उसके साथ खड़ा हूँ। Sahu saw his chance and proposed the name of Juman. Algu's heart sank and he turned pale. But what could he do? अब साहू को चांस तो मिल गया कि वो कुछ करे और उसने क्या किया कि जुमान का नाम लिया। और यही सुनते कि जुमान का नाम ले रहा है, ये सुन के अलगू का क्या हुआ, अलगू का मुंह लाल पीला हो गया और वो ऐसे ही कि अब तो मेरा कुछ होगा ही नहीं, पर वो क्या कर सकता था। The moment Juba, uh, Juman became head panch, he realized his responsibility as judge and the dignity of his office. अब क्या हुआ, जैसे ही जुमान को पंच का मुखिया बनाया गया तो उसे उसकी जिम्मेदारी का एहसास हुआ कि उसे कैसे जज की तरह निर्णय लेना चाहिए और उसकी ऑफिस की उसकी डिग्निटी उसको महसूस हुई। Could he seated in that high place have his revenge now? अब वो सोच रहा था कि वो इतनी ऊंची जगह बैठकर क्या वो बदला ले सकता था। He thought and thought, वो बारंबार सोचता रहा। No, he must not. फिर उसने कहा कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता। देखो आप लोगों को दिखाई दे रहा है ना, ये पंच बुलाई गई है और ये ओल्ड बनियन ट्री है, ये दोनों फ्रेंड्स है अलगू और जुमान, है ना।
अब क्या हुआ कि no, he must not allow his personal feelings to come in the way of speaking the truth and doing justice. अब वो कह रहा था कि नहीं, मैं अपनी पर्सनल फीलिंग्स को सच्चाई और जस्टिस बोलने में बीच में नहीं लाऊँगा। Both Algu and Sahu stated their cases. They were cross-examined and the case was considered deeply. Then Juman stood up and announced, It is our opinion that Sahu should pay Algu the price of the bullock. अब क्या हुआ कि दोनों अलगू और साहू ने अपने अपने बारे में केस, अपना केस समझाया सबको, दोनों को क्रॉस एग्जामिन भी किया और उनके केस को बहुत ही ऊंचाई से देखा गया। फिर जुमा, जुमान खड़ा हुआ और उसने कहा कि अब हमारा निर्णय ये है कि साहू को अलगू को अपने बुलॉक्स का जो भी दाम था वो देना पड़ेगा। When Sahu bought the bullock, it suffered from no disability or disease. The death of the, uh, bullock was in unfortunate. अब, uh, जुमान ने कहा कि साहू, uh, जब बुलॉक्स को लाया था तो वो कोई बीमारी से या कोई भी अलग खोट खाटपन से गुजर नहीं रहे थे और उन लोगों की मौत वो तो अनफॉर्चुनेट थी, यानी कि लक से, ऐसे ही किस्मत से हुई थी। But Algu cannot be blamed for it. Algu could not contain his feelings. He stood up and said loudly over and over again, Victory to the panchayat, this is justice. God lives in the voice of the panch. और जैसे ही जुमान ने इतना कहा तो अलगू ने क्या किया, अलगू खड़े होने से रुक नहीं पाया और जुमान ने कहा कि अलगू को अपने ब्लेम नहीं कर सकते। फिर अलगू अपनी फीलिंग्स छुपा नहीं पाया और खड़ा और होकर जोर जोर से बोलने लगा कि पंचायत की विजय हो, पंचायत की विजय हो, यही जस्टिस है, यही और जो भी पंच की आ, का निर्णय है वो भगवान का निर्णय है। Soon after Juman came to Algu, embraced him and said, Since the last panchayat I had become your enemy. Today I realized what it meant to be panch. अब थोड़ी देर बाद ही जुमान वह अलगू के पास आया, उसे गले लगाया और फिर बोला, एम्ब्रेस्ड यानी गले लगाया, और फिर बोला कि पिछली पंचायत से लेकर, अ, मैं तुम्हारा दुश्मन बन गया था और आज मुझे रि-, रियलाइज हुआ कि पंच होना क्या होता है। A panch has no friend nor enemy. He knows only justice. Let no one deviate from the path of justice and truth for friendship or enmity.
तो अब क्या कह रहा था जुमान कि एक पंच का ना ही दोस्त होता है ना ही दुश्मन, उसे सिर्फ जस्टिस जो भी न्याय होता है वही उसे पता होता है। और डिविएट, डिविएट यानी क्या होता है कि मूव अवे फ्रॉम यानी छोड़ना, और भले कोई भी हो वो अपनी फ्रेंडशिप हो या एनिमी एन, दुश्मन हो, उसके कारण वो न्याय के रास्ते को ना छोड़े। Algu embraced his friends, uh, friend and wept, and his tears washed away all the dirt of misunderstanding between them. Algu ने क्या किया, उसके फ्रेंड को गले लगाया और आंसू भराए, रो, रोने लगा और उसके आंसू उसकी सारी जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी उसको धोने लगी, दोनों के बीच में धोके निकल गई। तो कैसी लगी स्टोरी आपको? ये स्टोरी का किसने लिखी है? प्रेमचंद ने। रीटोल्ड, वापिस बोली गई है इसलिए रीटोल्ड है। ओके, तो सबको आई ना स्टोरी समझ में? अच्छा, तो अब आप सबको क्या करना है, इस स्टोरी को अच्छे से पढ़ना है। जो भी यहाँ पे साइड में आपको दिखाई दे रहा है ना न्यू वर्ड्स, वो सब आपको एक्स्ट्रा रफ नोटबुक में लिखने हैं और लर्न करने हैं और स्टोरी को अच्छे से पढ़ना है। ओके, वंदे मातरम।